हेलो डियर, हमारा जितने भी डियर स्टूडेंट है सबको welcome करता हूं यहाँ पे। और आज का जो प्रश्न है सेकेंड ईयर के ऊपर जो है बहुत ही शानदार होने वाला है दोस्तों, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। लॉन्ग या शॉर्ट के लिए जो है आपसे क्वेश्चन पूछेगा। मैं क्वेश्चन पहले ही बता देता हूँ ताकि आप जो समझ जाए कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन आपके सामने में देख रहा होगा pneumonia के ऊपर है, pneumonia के बारे में कि pneumonia होता क्या है, pneumonia का कारण, लक्षण, निदान, जटिलता, उपचार, नर्सिंग प्रबंध, सब चीज़ जो है हम आज देखेंगे। किसी पेशेंट को अगर किसी बच्चा में अगर pneumonia होता है तो जो है उसके अंदर क्या क्या चीज़ें देखने को मिलता है। देखिए एक क्वेश्चन आपको मैं मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग में भी पूछेगा और एक क्वेश्चन जो है Child Health Nursing में भी बनता है। तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, कितना बार बता चुका हूँ कि आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि Child Health Nursing में भी मिलेगा, मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग में भी मिलेगा। ठीक है, तो जो है आपको ज़्यादा मशक्क़त नहीं करना है, आप इसको ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पर अगर चाइल्ड के हिसाब से लिखा जाएगा, बच्चा के हिसाब से, तो वहाँ पर एक नॉर्मल पेशेंट मान के आप लिखेंगे, समझ गए। बाकी कुछ कुछ थोड़ा मोड़ा जो चेंजेज होगा, माइनर चेंज होगा, तो उसको आप समझ के लिख सकते हैं एक यहाँ से याद कर लेने से। ठीक है, क्योंकि pneumonia है तो pneumonia है तो जो यहाँ होगा वो वहाँ होगा। ठीक है, बाकी जो हो सकता है लक्षण और ट्रीटमेंट हो सकता है तो बच्चा के लिए थोड़ा अलग होगा और, और जो पेशेंट होगा उसके लिए अलग हो सकता है, समझ गए। चलिए फिलहाल जो है चलिए pneumonia के बारे में देखते हैं। <clears throat> देखिए यहाँ पे pneumonia, pneumonia क्या होता है, तो देखिए बेसिकली जो pneumonia होता है यह फेफड़ा जो होता है उसमें संक्रमण होता है, उसमें सूजन या प्रदाह हो सकता है इस pneumonia के कारण, समझ गए ना। तो pneumonia आमतौर से आपसे कोई भी पूछे कि भाई pneumonia होता क्या है, उसको एक लाइन में बता दीजिए कि जो लंग्स है, जो फेफड़ा है, उसके जो बाहरी जो लेयर है पैरेन्काइमा, उसमें जो है संक्रमण या प्रदाह होना ही जो है pneumonia कहलाता है। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि प्रदाह में जो है आपका सूजन हो सकता है, मवाद हो सकता है, पस वगैरह हो सकता है, और जो है उसमें फेफड़ा के जो वायु वाला जो क्षेत्र है उसमें भर जाता है, समझ गए ना। तो प्रदाह में विभिन्न प्रकार की चीज़ें हो सकता है। यह एक जो है समस्या का कैटेगरी होता है, उसी को जो है हम लोग इन्फ्लामेशन यानी प्रदाह कहते हैं, समझ गए ना। तो प्रदाह में जो है या तो फेफड़ा में संक्रमण के कारण जो है पीब मवाद बह जाएगा, भर जाएगा, इफ्यूजन हो जाएगा, या जो है उसमें सूजन आ जाएगा संक्रमण के कारण भी। ठीक है, तो बहुत सारे जो है ये रीजन आपका जो है फेफड़ा को संक्रमित कर सकता है और यही जो है आपका pneumonia होता है, समझ गए ना कि फेफड़ों की बाहरी परत में संक्रमण एवं प्रदाह होना ही pneumonia कहलाता है। अब क्या होता है मैं बता दिया कि पीब, पीब भरना, मवाद भरना या सूजन उसमें फेफड़ा में हो जाना, तो इन सब प्रकार जो है संक्रमण के कारण या जो है और सारे रीजन से हो सकता है, तो ये pneumonia होता है, समझ गए। चलिए <clears throat> कारण के तौर पर देखा जाए कि क्या क्या कारण हो सकता है, तो देखिए इसके होने का कारण विभिन्न बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस हो सकता है, फंगस, कवक हो सकता है। तो अलग अलग जो है हर एक कैटेगरी के संक्रमण के कारण pneumonia हो सकता है, समझ गए। अब देखिए इसके कारण में बैक्टीरिया है, तो कौन कौन से बैक्टीरिया है, तो डिप्लोकोकस pneumonia के कारण, डिप्लोकोकस pneumonia जो है यह एक आपका बैक्टीरिया है। उसके बाद स्ट्रेप्टोकोकस pneumonia, यह भी एक आपका बैक्टीरिया है। तो ये बैक्टीरिया के कारण होता है, ये सब बैक्टीरिया है।
डिप्लोकोकस बैक्टीरिया और स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया, दोनों आसान है, याद रखिएगा। ये बैक्टीरिया है और इसके कारण जो pneumonia होगा तो वो होता है आपका बैक्टीरिया जनित, समझ गए। चलिए नेक्स्ट आपका यहाँ पे देखिए वायरस जनित जो होगा तो एक होता है साइटोमेगालो वायरस, समझ गए। देखिए यहाँ पे एक होगा क्या चीज़, साइटोमेगालो वायरस होता है। यहाँ पे देखिए एक होगा आपका एडिनो वायरस, इन्फ्लुएंजा वायरस और पैरामेक्सिको वायरस, समझ गए। जिस प्रकार से ऊपर में बैक्टीरिया के द्वारा दो बैक्टीरिया देखे हैं, ठीक है ना, स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया जो देखे हैं, तो उसी उसी प्रकार से यहाँ भी जो है आपका वायरस में भी अलग अलग वायरस है, साइटोमेगला वायरस है, इन्फ्लुएंजा वायरस है, पैरामेक्सिको वायरस है, एंडेनो एंडिनो वायरस है। तो ये सब जो है वायरस याद रखिएगा, कम से कम साइटोमेगला वायरस और इन्फ्लुएंजा वायरस जरूर याद रखिएगा दोनों, ठीक है। चलिए तो बैक्टीरिया और वायरस कारण देख लिए, इसके कारण होगा। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं कवक। कवक क्या देखते हैं तो एक होता है कैंडिडा, कवक होता है कैंडिडा की प्रजातियाँ जैसे एस्परगिलस और हिस्टेप्लामोसिस, हिस्टेप्लामोसिस और एस्पेरगिलस जो है एक कैंडिडा के प्रजाति है और इसके कारण जो है आपका जो फंगस होता है वो आपके पड़ जाता है फेफड़ा में और उससे भी pneumonia होता है। तो ये तीन समझ गए। नॉर्मली आप बैक्टीरिया, वायरस और कवक भी लिख देंगे तो चलेगा कारण में, समझ गए। लेकिन ये सब लिख दीजिएगा तो थोड़ा स्मार्ट स्टूडेंट कहाइएगा, समझ गए। चलिए तो कवक में क्या याद रखिएगा कि कैंडिडा की विभिन्न प्रजाति जैसे एस्परगिलस और हिस्टेप्लामोसिस, तो ये दोनों याद रखिएगा, हिस्टेप्लामोसिस और एस्परगिलस, तो दोनों याद रखिएगा फंगस में, समझ गए। चलिए तो अब यहाँ पे हम लोग कारण में और सारे कारण देखते हैं, जैसे गंभीर संक्रमण, सीवियर इन्फेक्शन। सीवियर अगर इन्फेक्शन हुआ है, गंभीर इन्फेक्शन में अगर आपका और सारे रीजन से अगर फेफड़ा में कोई इन्फेक्शन होगा तो pneumonia का कारण बनता है। ऊपरी श्वसन मार्ग में संक्रमण, अगर आपका संक्रमण ऊपरी मार्ग में है तो क्या होगा, आपका वायु कोष्ठक जो है फेफड़ा का, वहाँ पे जो है वायु सही से नहीं पहुँच पाएगा और धीरे धीरे वहाँ पे जो है मवाद पीप वगैरह पानी भरने लगेगा और ये जो है आपका pneumonia पकड़ लेगा, समझ गए। तो ऊपरी श्वसन में संक्रमण है, कोई गंभीर संक्रमण है, तीव्र ग्राहिता हाइपर सेंसिटिव है, मतलब अत्यधिक जो है सेंसिटिव हो चुका है उस जगह पे, तो इन सब जो है कारण में आपका pneumonia फेफड़ा में पकड़ता है और फिर जाके फेफड़ा सूज जाएगा या उसमें पीप मवाद भर जाएगा या उसमें जो है इन्फ्लामेशन हो जाएगा। तो ये है आपका होता है क्या चीज़, फेफड़ा होता है, pneumonia होता है, या एक या दोनों में हो सकता है, समझ गए। चलिए कारण देख चुके हैं, बैक्टीरिया में, वायरस में, फंगस में और कुछ गंभीर संक्रमण, हाइपर सेंसिटिव में, इन सब मामलों में जो है pneumonia होता है। तो हम लोग कारण देख चुके हैं। अब चलते हैं सिम्टम्स के ऊपर, लक्षण के ऊपर कि pneumonia अगर होता है तो कौन-कौन से लक्षण दिखाई देता है। तो आमतौर पर समझिए, अगर आपका फेफड़ा में कोई भी समस्या उत्पन्न होगा तो क्या-क्या समस्या होगा, सांस लेने में तकलीफ होगा, ठीक है। सांस लेने में जब तकलीफ होगा तो खांसी होगा, कफ भर जाएगा, बुखार आएगा, भूख नहीं लगेगा, एनोरेक्सिया हो जाएगा, क्योंकि श्वास ले ही नहीं पाएंगे, श्वास लेने में समस्या होगा, ऑक्सीजन मिलेगा ही नहीं, ऑक्सीजन जब शरीर को नहीं सप्लाई होगा तो शरीर क्या होगा आपका, कमज़ोर पड़ने लगेगा। तो ये सब चीज़ें होता है, समझ गए। गले में खराश होगा क्योंकि आपका इन्फेक्शन जो है ऊपरी संक्रमण के कारण भी हो सकता है pneumonia, तो गले में खराश भी हो सकता है, भूख नहीं लगेगा जिसको एनोरेक्सिया बोलते हैं, फीवर हो सकता है, कफ हो सकता है, ठीक है। उसके बाद है बलगम अधिक आना, स्पुटम प्रोडक्शन। अब जो बलगम है वो क्या होगा, उसका प्रोडक्शन अधिक होने लगेगा क्योंकि आपका जो है वहाँ पे बहुत सारा फेफड़ा में इन्फेक्शन हो चुका है उसके कारण, ठीक है। सांस लेने में परेशानी, डिस्पोनिया हो जाएगा, सांस लेने में परेशानी या कठिनाई को डिस्पोनिया बोलते हैं, समझ गए। मांसपेशी में दर्द होगा, मस्कुलर पेन होगा क्योंकि आपके सही से आप ऑक्सीजन मिलेगा ही नहीं, सांस लेंगे ही नहीं तो मस्कुलर पेन होगा ही होगा। कमजोरी, थकान होगा, वीकनेस, फैटिग होगा, प्लूराइट चेस्ट पेन होगा, जो प्लूरल एरिया है फेफड़ा का वहाँ पे जो है चेस्ट के एरिया में पेन होगा। तो ये सब जो है आपका लक्षण दिखाई देता है। क्या क्या लक्षण दिखाई देगा कि भूख नहीं लगेगा, खांसी होगा, दम फूलेगा, दम घुटेगा, सांस लेने में कठिनाई, डिस्पोनिया होगा, बलगम अधिक बनेगा, मांसपेशी में दर्द होगा, कमजोरी होगा, थकान होगा, प्लूराइट चेस्ट में पेन होगा। तो ये सब जो है आपका तरह तरह के गले में खराश और दर्द हो सकता है। तो ये सब जो है लक्षण दिखाई देता है, समझ गए। चलिए अब इसका निदान देखिए कि डायग्नोसिस इसमें क्या-क्या हो सकता है। कोई पेशेंट को अगर फेफड़ा में इन्फेक्शन है तो उसको जो है क्या-क्या जो है डायग्नोसिस हो सकता है, ठीक है। तो देखिए फेफड़ा में चेस्ट के आसपास है तो उसको एक्सरे होगा, ब्लड टेस्ट होगा, ठीक है, कि किस कारण से हुआ है, इन्फेक्शन है या कोई को क्या कारण है, तो ब्लड कल्चर टेस्ट होगा। डब्ल्यूबीसी काउंट की जांच किया जाएगा। डब्ल्यूबीसी का जांच इसलिए किया जाएगा कि इन्फेक्शन अगर शरीर में प्रवेश होगा डब्ल्यूबीसी वहाँ पे कमज़ोर पड़ जाता है, समझ गए। तो ये सब होता है। उसके बाद ब्रोंकोस्कोपी होता है। ये क्या होगा, ब्रोंकोस्कोपी होगा क्योंकि आपका फेफड़ा में समस्या है तो ब्रोंकोस्कोपी के द्वारा जो है टेस्ट किया जाएगा, निदान होगा, ठीक है। स्पटम परीक्षण, स्पुटम एग्जामिनेशन किया जाएगा, बलगम जो अधिक बन रहा है तो उसका टेस्ट किया जाएगा, ठीक है। तो ये सब जो है आपका होता है निदान में, डायग्नोसिस में। अब देखिए इसी क्वेश्चन को आपसे पांच बीमारी के नाम दे देगा, pneumonia दे देगा, टाइफाइड दे देगा, मलेरिया दे देगा, उसके बाद दे देगा इंसेफ्लाइटिस दे देगा, इसी तरीका से चार पाँच बीमारी के नाम दे देगा और कहेगा कि इसका जो है लक्षण और निदान बताए, सभी का पाँच पाँच लक, तीन तीन लक्षण और तीन तीन निदान बताए। तो देखिए पाँच बीमारी दे देगा और पाँचों बीमारी का कहेगा कि इसका लक्षण बताइए और इसका निदान बताइए, तीन तीन। तो यहाँ पे आपको लक्षण भी देख लिए और निदान भी देख लिए, तो जो है आप किसी भी तरीका से क्वेश्चन पूछ देता है, ये बात है। देखिए तो क्या होगा, चेस्ट एक्सरे होगा, ब्लड कल्चर होगा, डब्ल्यूबीसी का जांच होगा, ब्रोंकोस्कोपी किया जाएगा और स्पुटम परीक्षण होगा। तो ये सब जो है आपका होता है किसमें, pneumonia वाले पेशेंट में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अब देखते हैं प्रबंध देखते हैं। देखिए प्रबंध देखते हैं तो चूंकि इसमें फेफड़ा का इन्फेक्शन है, इन्फेक्शन है तो इसके लिए तो सर्जरी किया नहीं ना जाएगा, इसको तो दवाई से ही ठीक किया जाएगा या कोई थेरेपी होगा तो उससे ठीक किया जाएगा, फेफड़ा को तो सर्जरी कर नहीं ना देगा। तो ये जो है आपका यहाँ पे सर्जरी नहीं होगा तो इसलिए सर्जरी प्रबंध नहीं लिखा जाएगा। अगर सर्जरी होता तो सर्जरी प्रबंध भी, सर्जिकल प्रबंध भी लिखते, फिर चिकित्सक प्रबंध लिखते, ठीक है। तो फिलहाल प्रबंध में हम लोग दो प्रबंध देखेंगे यहाँ पे, चिकित्सक प्रबंध और नर्सिंग प्रबंध, ठीक है। देखिए पहला तो है कि संक्रमण को जो है काम कम करने के लिए एंटीबायोटिक थेरेपी कॉजेटिव ऑर्गेने ऑर्गेन के आधार पर दी जाती है, जैसे पेनिसिलिन। मतलब जिस भी कारण से जो है आपका हुआ है उस ऑर्गेन में समस्या, वो आपका एंटीबायोटिक दिया जाता है, जैसे पेनिसिलिन, ठीक है, क्योंकि संक्रमण के कारण pneumonia हो सकता है तो पेनिसिलिन <clears throat> दिया जाएगा। ये चीज़ें हैं। सीडेटिव कफ है जो है एक्सपेक्टोरेंट्स दिया जाता है। सीडेटिव कफ एक्सपेक्टोरेंट मतलब कफ से, खांसी से जो है शांति के लिए जो है उसे ए एक्सपेक्टोरेंट दिया जाता है, समझ गए। तीसरा है रोगी को ब्रोंकोडायलेटर्स भी दिए जाते हैं। अब आप लोग को पता हो तो जो है हम लोग अस्थमा पढ़े थे तो वहाँ भी जो है हम लोग पढ़े थे कि रोगी को ब्रोंकोडायलेटर्स देते हैं, विभिन्न तरीका के चीज़ें देते वहाँ पर भी था, ठीक ठीक है। यहाँ भी भी जो है ब्रोंकोडायलेटर्स देते हैं। रोगी को इंडोट्रेकियल इंटूबेशन भी किया जा सकता है, रोगी को जो है इंडोट्रेकियल इंटूबेशन किया जा सकता है, समझ गए। तो ये आपका हो गया। रोगी को ओ टू थेरेपी भी दिया दी जाती है, क्योंकि उसका ऑक्सीजन सांस लेने में परेशानी होगा तो ओ टू थेरेपी भी दी जाती है, समझ गए। आवश्यक एंटीपायरेटिक दर्द के लिए, एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक बुखार के लिए, क्योंकि लक्षण में हम लोग देखें कि बुखार भी होगा, एनाल्जेसिक देते हैं क्यों, दर्द के लिए। एंटी इमेटिक्स देते हैं दवाइयाँ उल्टी को रोकने के लिए, समझ गए। तो ये सब जो है आवश्यक पड़ने पर दिया जाता है। ये सब जो आपका है मेडिकल उपचार है, सर्जिकल उपचार इसमें नहीं होता है। तो ये चीज़ें समझ गए। <clears throat> क्या क्या दिया जाएगा pneumonia वाले पेशेंट का, तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए प्रबंध आएगा। प्रबंध में चिकित्सक मेडिकल मैनेजमेंट लिखेंगे। उसमें जो है संक्रमण को रोकने के लिए एंटीबायोटिक दवाइयाँ दिया जाएगा, जो कॉजेज मतलब कारण के हिसाब से होगा, ठीक है। सीडेटिव कफ एक्सपेक्टोरेंट दिया जाता है, मतलब कफ जो है, कफ से खांसी से शांति के लिए जो है सीडेटिव कफ एक्सपो तो एक एक्सपेक्टोरेंट्स दिया जाता है। याद रखिएगा सीडेटिव कफ एक्सपेक्टोरेंट्स दिया जाता है किसमें, pneumonia में, ठीक है। चूँकि खांसी होता है, बहुत ज़्यादा कफ बनता है, तो उसको रोकने के लिए जो है सीडेटिव कफ एक्सपेक्टोरेंट देते हैं, समझ गए। तीसरा है रोगी को ब्रोंकोडायलेटर्स भी दिए जाते हैं, क्योंकि यह ब्रोंकिया तक जो है ये संक्रमण फैलता है, चूँकि यह यहाँ पे ब्रोंकिया होता है, इसको क्या करता है यहाँ से लेकर दोनों फेफड़ा में संक्रमण जो फैलता है या किसी एक में भी, तो यहाँ भी आने का खतरा रहता है। तो ये जो है आपका यह क्यों, चूँकि यह वायु वेग को भी संक्रमित करता है फेफड़ा में, तो इसलिए जो है इसे ब्रोंकी डिलेटर्स भी देते हैं, समझ गए। चौथा है इंडोट्रेकियल इंटूबेशन भी किया जाता है पेशेंट का। क्या किया जाता है कि रोगी को इंडो मतलब जो ट्रेकिया है उसके अंदर इंटूबेशन भी किया जाता है, समझ गए। ये सब याद रखिएगा। <clears throat> चूँकि सांस लेने में कठिनाई होगा, डिस्पोनिया होगा, तो ओ थेरेपी भी, ऑक्सीजन थेरेपी भी दिया जाता है, समझ गए। अब आवश्यकता के अनुसार एंटीपायरेटिक, एनाल्जेसिक और एंटी इमेटिक सब दवाइयाँ दिया जा सकता है, समझ गए। तो ये आपका हो गया चिकित्सा प्रबंध, जहाँ पे लक्षण के हिसाब से और स्थिति के हिसाब से दवाइयाँ दिया जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसका नर्सिंग प्रबंध देखें, नर्सिंग मैनेजमेंट देखिए, नर्सिंग मैनेजमेंट इसका क्या क्या होगा, ठीक है, देख लीजिए। बालक का एसपीओ स्तर नियमित रूप से चेक करें एवं नोट किया जाना चाहिए। चूँकि हम लोग देख रहे हैं Child Health Nursing, इसलिए बालक यहाँ पे लिखा है, ठीक है। अगर यहाँ पे Child Health Nursing नहीं होता तो जैसे यहाँ पे रोगी लिखा है तो सिर्फ रोगी ही रहता, समझ गए। चलिए, तो यही सब अंतर होता है, ठीक है। देखिए बालक का एसपीओ स्तर नियमित रूप से चेक करें एवं नोट किया जाना चाहिए कि जो बालक है वो अच्छे से अपना ऑक्सीजन ले रहा है या नहीं ले रहा है, श्वास में दिक्कत तो नहीं है, तो इससे जो है चेक करके नोट करते रहेंगे नियमित रूप से, समझ गए। रोगी को ईटी ट्यूब लगे रहने का उसका नियमित सक्शन करना चाहिए। इंडोट्रेकियल ट्यूब, इंडोट्रेकियल ट्यूब लगे रहने पर उसका नियमित सक्शन करना चाहिए, क्योंकि वो जो है अपने ट्रेकिया से अगर नहीं श्वास लेता है तो उससे जो है इंडोट्रेकियल ट्यूब लगाया जाता है और उस ट्यूब को भी तो साफ करना पड़ेगा नियमित, नहीं तो वो भर जाएगा तो दिक्कत होगा, ठीक है। तो इसके लिए ईटी ट्यूब का नियमित रूप से सक्शन चूसन करना चाहिए, ये नर्सिंग प्रबंध है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट है बालक के जैविक चिन्ह का निरंतर माप करें। बालक के हमेशा जो है वाइटल साइन का चेक करते रहना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आपका देखिएगा बालक का इंटेक आउटपुट चार्ट तैयार करना चाहिए। बालक जो है कितना इंटेक कितना आउटपुट चार्ट में दे रहा है इसको तैयार करना चाहिए। तो ये आपका चार नर्सिंग प्रबंध है, आप चाहें तो इसको और सारा लिख सकते हैं पोषण वगैरह से। तो देखिए यहाँ पे फिलहाल व्यक्तिगत स्वच्छता का ध्यान रखें, विशेष मुँह की देखभाल करें, होठों पर वैसलीन आदि स्किन का प्रयोग करें। अगर श्वास नहीं ले पा रहा है तो उसे रूखापन महसूस होगा तो मुंह का देखभाल करेंगे, होठों पर वैसलीन स्किन गंध का प्रयोग करेंगे, समझ गए। चलिए नेक्स्ट है डॉक्टर के निर्देशानुसार सभी दवाइयाँ समय पर दें। अब डॉक्टर जो भी उसको निर्देश दिए हैं दवाई लेने का उसको समय पर देना चाहिए नर्स को, ये नर्स सबका प्रबंध होता है। सातवां है बालक को विटामिन सी, प्रोटीन व पर्याप्त कैलोरी युक्त भोजन प्रदान करें। जो बालक है उसको जो है विटामिन सी की गोली और पर्याप्त कैलोरी युक्त भोजन प्रदान करें ताकि उसके अंदर से जो बीमारियाँ हैं भोजन से भी बहुत हद तक सुधर सके, समझ गए।
नेक्स्ट है, बुखार को कम करने के लिए ठंडे पानी का पटिया रखनी चाहिए व ज्वरनाशक औषधि देना चाहिए। अगर <clears throat> संक्रमण के कारण फेफड़ा में pneumonia के कारण बुखार हो रहा है तो उससे जो है क्या करना चाहिए कि ठंडे पट्टी का पानी, ठंडे पानी के पट्टी रखना चाहिए और ज्वरनाशी एंटीपायरेटिक दवाइयाँ देनी चाहिए। तो ये नर्स अपने तरीका से जो है करेगी देखभाल, समझ गए। चलिए तो यहाँ पे आपका pneumonia प्रश्न समाप्त होता है। आपसे प्रश्न पूछेगा दस नंबर चाहे जितने नंबर में, तो आप लोग जो है इसको आराम से लिख देंगे, ठीक है। चलिए बाकी हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है और ये प्रश्न पाँच नंबर में है। पाँच नंबर से बहुत ज़्यादा ये प्रश्न उम्मीद है कि इस बार पूछेगा PICA के बारे में। PICA के बारे में PICA, PICA को हम लोग जियोफेजिया बोलते हैं। PICA को क्या बोलते हैं? जियोफाइजा बोलते हैं, या इसी को मृदा भक्षण कहते हैं। देखिए मृदा PICA भक्षण किसे कहते हैं? मृदा PICA भक्षण किसे कहते हैं? इसके कारणों, जटिलता व प्रबंध को लिखे। इसका मृदा PICA भक्षण का क्या कारण होता है, जटिलता क्या होगा, प्रबंध इसमें क्या होगा, इसको लिखना है। पिक्का PICA के बारे में या जियोफेजिया या मृदा भक्षण के बारे में, समझ गए। चलिए अब यहाँ पे देखिए, आप लोग नाम से सुने हैं मृदा PICA भक्षण। मृदा मतलब क्या होता है? मिट्टी, मिट्टी या मिट्टी के बना हुआ सामान, तो यही चीज़ है। देखिए मृदा PICA भक्षण, PICA क्या है? अप्राकृतिक वस्तुओं जैसे मिट्टी, चौक, साबुन, क्रेयॉन्स आदि को खाने की आदत को PICA अथवा जियोफेजिया कहते हैं। अब आप लोग देखते होइएगा कि बच्चा जो होता है सात आठ साल, नौ साल, दस साल या छः साल का, तीन साल का जो बच्चा होता है वो कुछ भी चबाने लगता है, कुछ भी खाने लगता है। जैसे मिट्टी हो गया, राख हो गया, उसके बाद हो गया चौक हो गया, बहुत सारे साबुन को भी खा जाता है। तो ऐसे स्थिति में होता है, इसी, इसी को हम लोग जो है PICA बोलते हैं। मतलब खाने के योग्य ना हो उसको आप लोग क्या समझे PICA से, यानी मृदा PICA भक्षण से क्या समझे? भक्षण मतलब क्या करना कि भक्षण मतलब खा जाना, और मृदा मतलब मिट्टी, मतलब मिट्टी, मिट्टी के बने हुए सामानों को, या जैसे चौक हो गया, मिट्टी हो गया, साबुन हो गया, क्रोयंस हो गया, इन सभी चीज़ों को जो अप्राकृतिक हो, जो खाने के लिए नहीं हो, जो किसी और काम के लिए हो, बट उसे बच्चा क्या करता है, उसे जो है खा जाता है, उसे जो है आदत लग जाता है इसका। इसी को जो है हम लोग क्या कहते हैं, PICA कहते हैं, समझ गए ना। तो वही लिखा हुआ है कि अप्राकृतिक वस्तुएं, अप्राकृतिक जो प्राकृतिक नहीं है, जो कहीं ना कहीं यहाँ आने के बाद बनता हो, जैसे राख हो गया, राख चीज़ों को जलाकर ही बनाते हैं, खाना वगैरह बनता है, या कुछ लकड़ी को जलाते हैं राख बन जाता है, ठीक है, या मिट्टी, या मिट्टी हो गया, चौक हो गया जो कि चूना के बनता है लिखने वाला बोर्ड पे, साबुन हो गया, क्रेयॉन्स हो गया, तो ये सब जो है क्या है, ये अप्राकृतिक वस्तु है जो खाने लायक है नहीं। प्राकृतिक रूप से खाने वाला जो सामान है जिसको लोग बना के या चाव से खाता है तो उसी चीज़ को ना खाना चाहिए, बट अप्राकृतिक जो प्राकृतिक में उसे खाने के लिए नहीं बनाया गया है उस चीज़ को जो है खाने की आदत पड़ जाता है और उसी को जो है हम लोग PICA या जियोफेजिया कहते हैं, समझ गए।
जैसे कौन कौन सी अप्राकृतिक वस्तुएं हैं, तो मिट्टी है, चौक है, साबुन है, क्रेयॉन्स है आदि और सारे चीज़ें हो सकता है जिसको खाने की आदत पड़ जाता है, तो इसी को हम लोग PICA या जियोफेजिया कहते हैं। समझ गए, ये अच्छे से समझ गए। चलिए अब इसका हम लोग कारण देखते हैं कि आखिर ऐसा होने का कारण क्या होता है कि बच्चा जो है अप्राकृतिक सामान जो नहीं खाने वाला हो उसको खाता है, उसका खाने का आदत लग जाता है और उसको हम लोग जियोफेजिया या PICA बोलते हैं। तो इसका कारण क्या होता है कि बच्चा चौक, मिट्टी ये सब खाने लगता है, साबुन ये सब खाने लगता है, क्या कारण है? तो देखिए तो देखिए जब बच्चा के अंदर कुपोषण हो, माल न्यूट्रिशन हो, तो इस अवस्था में बच्चा के अंदर जब कुपोषण होता है तो उसको जो है खाने के जो है आ, मन भटा हट जाता है, जो खाने की चीज़ें हैं जो खाना चाहिए रियल में उससे मन हटकर दूसरे चीज़ों पर मन उसका जो है ज़्यादा आकर्षित होता है, तो कुपोषण माल न्यूट्रिशन हो सकता है, ठीक है। रक्ताल्पता, एनीमिया, एनीमिया के कंडीशन में भी जो है ये चीज़ें उत्पन्न हो सकता है। विटामिन की कमी, डिफिशियंसी ऑफ विटामिन, विटामिन की कमी होने पर भी जो है ऐसा कंडीशन आ सकता है। तो अभी तक हम लोग क्या देखे हैं, कुपोषण, रक्ताल्पता, एनीमिया, विटामिन की कमी, डिफिशियंसी ऑफ विटामिन, निम्न आर्थिक सामाजिक दशा मतलब लो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन। अब देखते होइएगा ये सब जो कंडीशन होता है ज़्यादातर गरीब बच्चों में होता है। क्यों होता है? क्योंकि वह गांव में मिट्टी धूल कण में रहता है, उसको देख रेख करने वाला कोई नहीं है। तो ऐसे में जो है उसको जो है क्या होता है कि वो अपना जिधर खेलने लगा उधर ही जो उसको मिल गया मिट्टी चौक साबुन, वो उसको क्या किया, खाने लगा चुपके से। अकेलापन में भी ये चीज़ें होता है कि बच्चा को अगर अकेलापन छोड़ दिया जाता है तो वो ये सब चीज़ें करने लगता है, ठीक है, खाने लगता है अकेला देखकर कि वो सोचता है कि भाई हमारा सामने कोई नहीं है, इस चीज़ को हम खाते हैं, तो वो खाने लगता है, ठीक है। तो अकेलापन भी इसका कारण हो सकता है कि बच्चों को अकेला अकेला छोड़ देना। निम्न आर्थिक सामाजिक दशा, तो ये भी हो सकता है, ठीक है। जो बड़े लोग होते हैं, अच्छे गरीब धनिक लोग होते हैं, तो वो तो अपने बच्चे को अपने कंडीशन में रखते हैं, अपने साथ में अपने सब चीज़ बना के उसके कंडीशन के हिसाब से रखते हैं, तो कैसे मिट्टी चौक डस्ट ये सब खाएगा, ये सब चीज़ें समझ गए। या वर्म इन्फेस्टेशन यानी कृमि जंतु बाधा, पेट में नहीं देखते हैं कि कोई ऐसा कृमि बन जाता है, वर्म बन जाता है, कीड़ा बन जाता है, जिसको जिसके कारण जो है मन उसका जो है भटकते रहता है और वो ये सब चीज़ों को खाने का ज़्यादा उसके अंदर जिज्ञासा जागृत होने लगता है। तो वर्म इन इन्फेस्टेशन, कृमि जंतु बाधा, कीड़ा हो जाना, यही चीज़ें हैं, समझ गए। चलिए उसके बाद देखिएगा यहाँ पे क्या है, भावनात्मक रूप से विचलित बच्चे, इक्नो इमोशनल डिस्टर्ब चिल्ड्रेन। अब जो बच्चे इमोशनली भावनात्मक रूप से विचलित होता है, उसको जो है लाड़ प्यार की कमी होता है या जो अकेलापन होते हैं, तो वो भावनात्मक रूप से विचलित बच्चा होता है। तो वो बच्चा जो है, मैं आपको पहले ही बता दिया कि अकेलापन रहना या उसको ज़्यादा लाड़ प्यार नहीं देना, कहीं अकेला छोड़ देना, तो इस कंडीशन में भी जो है वो क्या होता है, भावनात्मक रूप से विचलित हो जाता है और जहाँ भी अकेला देखता है तो इन सब चीज़ों का उपयोग करने लगता है। तो ये कारण सब जो है हो सकता है। क्या क्या कारण देखे हैं, कुपोषण, निम्न आर्थिक दशा समाज में, उसके बाद हम लोग देखे हैं कि बच्चे को अकेलापन छोड़ देना, भावनात्मक रूप से विचलित बच्चा, ठीक है।
उसके बाद है कृमि जंतु बाधा, वर्म इन्फेस्टेशन, निम्न आर्थिक सामाजिक दशा, विटामिन की कमी, रक्ताल्पता और कुपोषण। तो ये सब जो है कंडीशन होता है कि बच्चा जहाँ पे चौक हो गया, मिट्टी हो गया, आ, आ, उसके बाद क्रायोजेंस हो गया और सारे चीज़ें हैं जिसको वो खाने लगता है, समझ गए। तो ये सब जो है और सारे चीज़ें हैं जो कि नहीं खाना चाहिए लेकिन खाने लगता है, तो उसी को हम लोग PICA बोलते हैं, समझ गए। भावनात्मक रूप से विचलित बच्चे। तो ये सब कारण देख लिए। अब हम इसका PICA का जटिलता लिखते हैं, ठीक है। देखिए PICA का जटिलता, कॉम्प्लिकेशन। अब देखिए पाँच नंबर में सीधा अगर PICA दे देगा तो ऐसा थोड़ी ना कि सीधा PICA का डिफिनेशन लिखकर छोड़ दीजिएगा, टोटल लिखना पड़ेगा PICA के बारे में, ठीक है। चलिए जटिलता देखिए, कॉम्प्लिकेशन देखिए। कॉम्प्लिकेशन इसके खाने के बाद क्या-क्या जो है समस्या जटिलता उसके अंदर हो सकता है कि कोई अगर मिट्टी खाए, कोई अगर मिट्टी के साबुन खाए, कोई अगर मतलब कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ें खाने लगे बच्चा, तो उसके अंदर क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन होगा देख लीजिए। जैसे सीसा विषाक्तता, लीड पॉइजनिंग, अगर कोई वो सीसा के सामान को खाने लगेगा तो उसको जो है सीसा विषाक्तता, लीड पॉइजनिंग हो जाएगा शरीर के अंदर। दीर्घकालिक पेट दर्द, क्रोनिक एब्डोमिनल पेन, मतलब उसके अंदर जो है क्या हो जाएगा कि क्रोनिक एब्डोमिनल पेन होगा, क्योंकि वो खाएगा पेट के अंदर जाएगा तो जल्दी उसको पचेगा नहीं, डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा। तो वही चीज़ें जो है, जैसे कोई बच्चा है, कोई प्लास्टिक का सामान निगल गया, कोई प्लास्टिक के सामान निगल गया, अब ये प्लास्टिक के सामान जल्दी उसके पेट के अंदर गलेगा ही नहीं तो क्या होगा, या तो वो उसके मल के द्वारा निकल गया तो निकल गया, और नहीं निकला तो उसके अंदर तो ये तो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जो कि गल नहीं रहा है, पच नहीं रहा, तो दर्द तो उत्पन्न करेगा ही करेगा। तो ये दीर्घकालिक पेट दर्द, सीसा विषाक्तता, लेड पॉइजनिंग, ठीक है, चोट, इंजरी, अब इसके खाने से हो सकता है उसके चोट भी लगे, इसके खाने से हो सकता है उसके मार्ग में जो है कहीं जाने के बाद इंजरी भी हो सकता है इससे, समझ गए, ठीक है। उसके बाद कृमि इन्फेक्शन, इसका जो है और सदा वर्म इन्फेक्शन, जैसे वो मिट्टी खा लेगा, पेट में जाएगा, वो पेट में मिट्टी क्या करेगा, अपना इन्फेक्शन दिखाएगा और उसमें कीड़ा जो है उत्पन्न करेगा, तो कृमि इन्फेक्शन, वर्म इन्फेस्टेशन भी हो सकता है, ठीक है। बार बार उल्टी करना, देखते हुए जो बच्चा राख हो गया, मिट्टी हो गया, चौक ये सब खाता है तो बहुत ज़्यादा उल्टी करने लगता है, तो रिकरेंट जो है वोमिटिंग होना, मतलब बार बार जो है उल्टी करना, ये हो जाएगा। आंतरीय अवरोध, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन, अब हो सकता है वो जो चीज़ें निगल गया है पेट के अंदर गया, पेट उसको निकाल दिया आंत में, अब आंत में गया, हो सकता है आंत में वो यहाँ पे आकर फंस गया, फंस गया तो आंत का इधर का भाग इधरे रह गया और इधर का सामान इधरे रह गया, आंत का इधर का भाग जो है इधर जा ही नहीं रहा है, और बीच में जो है आंत क्या हो गया, सिकुड़ गया, चिपक गया उस सामान के साथ में। तो यही जो है क्या होता है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, अवरोध हो जाता है रास्ता में आंत के, तो यही होता है इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन। तो ये सब चीज़ें जो है हो सकता है, समझ गए।
तो ये सब जटिलता होता है। क्या क्या जटिलता होता है <clears throat> एक बार और देख लीजिए। जैसे सीसा विषाक्तता की शरीर में उसका जो है सीसा का मात्रा बढ़ जाएगा, पॉइजनिंग हो जाएगा। दीर्घकालिक पेट दर्द मतलब लंबे समय से पेट दर्द होने लगेगा, ठीक है। <clears throat> कृमि इन्फेक्शन मतलब कृमि संक्रमण, बार बार उल्टी करना, आंतरीय अवरोध, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन, ये सब जो है हो सकता है उसके अंदर। समझ गए, किसके अंदर ये सब जटिलता दिखाई देगा अगर कोई घटिया चीज़ें, कोई आउटी चीज़ें अगर कोई बच्चा इस खा रहा है तो। समझ गए। चलिए अब जटिलता हो गया तो इसमें जो है इसका क्या-क्या जो है प्रबंध हो सकता है। तो देखिए प्रबंध में संबंध समस्याओं जैसे कृमि संक्रमण, कुपोषण आदि का पता लगाकर उपचार करें। अब इससे संबंधित जो समस्या है जिसके कारण बच्चा मिट्टी खा रहा है, राख खा रहा है, चौक खा रहा है, तो क्यों खा रहा है, इसके समस्याओं को पता लगाकर जैसे कृमि संक्रमण मतलब वर्म इन्फेस्टेशन और माल न्यूट्रिशन का जो है उपचार करना पता लगाकर, समझ गए। जिसके बाद अगर इसका उपचार हो जाएगा तो उसके अंदर जो वर्म है, जो कृमि है, कीड़ा है, वो ख़त्म हो जाएगा और वो जो है अपना नॉर्मल भोजन करने लगेगा। कुपोषण अगर हट जाएगा तो उसके अंदर जो भोजन का रुचि है भोजन की तरफ बढ़ेगा, गलत चीज़ों की तरफ नहीं जाएगा। तो ये सब जो है प्रबंध करे किया जाएगा, समझ गए। चलिए दूसरा देखिए, बच्चों में रक्ताल्पता की जांच। बच्चों में रक्त की कमी है, चूंकि हम लोग कारण में देखे हैं एनीमिया भी, तो अगर रक्ताल्पता की कमी होगा तो उसका जांच करवाएं, ये प्रबंध में होगा। तीसरा है अभिभावकों को स्वास्थ्य शिक्षा प्रदान करें और PICA से बच्चों को होने वाली जटिलताओं को समझाएं। जो पेरेंट्स है उसको इनके बारे में जो है शिक्षा देना चाहिए ताकि जो है वो PICA से बच्चे को रोके और इनसे होने वाले जटिलताओं के बारे में भी समझाएं कि अगर बच्चा PICA का आदत पड़ जा रहा है आउटी सामान खाने का, तो जो है उसको कौन-कौन से जो है जटिलता और हो सकता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिए, चौथा यहाँ पे देखिए कि बच्चे को डांटने सज़ा देने से बच्चे व उससे प्यार से समझाए। बच्चे को क्या करे, इन सब चीज़ों का अगर कभी देखे कि बच्चा मिट्टी खा रहा है, चौक खा रहा है, चुरा कर छुप के हमसे, तो जो है उसको डांटे नहीं, मारे नहीं, सज़ा देने से बच्चे प्यार से समझाए कि बच्चा ये गलत है, ये छोड़ दो, इससे तुम्हें हानि होगा, तो वो समझ जाएगा। अगर उससे मारेंगे, सज़ा देंगे तो जो है क्या होगा, उसको और ज़्यादा मेंटली भी डिस्टर्ब हो सकता है। तो इसलिए जो है यहाँ पर कहा गया, समझ गए। पांचवा है बच्चों को नाखून छोटे रखें व उस पर निगरानी बनाए रखें। बच्चों का जो उंगली का नाखून है वो छोटा रखें। छोटा रखेंगे तो बच्चा जो है किसी भी चीज़ को नहीं काट पाएगा, नहीं जो है अपने नाखून से मिट्टी को खरोच पाएगा और नहीं जो है वो क्या कुछ भी जो नेव से हो सके नाखून से उससे कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें कर पाएगा, समझ गए। तो नाखून को छोटा रखें और उस पर निगरानी रखें, ठीक है। तो आज हम लोग क्या देखे हैं, आज हम लोग देखे हैं pneumonia देखे हैं, आज हम लोग pneumonia देखे हैं, pneumonia के बारे में देखे हैं और एक हम लोग आज PICA के बारे में देखे हैं, समझ गए। दोनों क्वेश्चन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग पढ़िएगा, समझिएगा। बाकी rmnursing.blogspot.com पर जाकर इसका pdf भी देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।